दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्त, कल के वेबिनार में बहुत बड़े अपडेट्स मिले हैं और आज उस अपडेट्स पे विस्तृत चर्चाएं होंगी। और जिन प्रोस्पेक्ट को आपने प्लान शेयर किया है बट वो अभी ज्वाइन नहीं कर पाए हैं, उनके लिए भी दोस्त video आज बहुत ही special होने वाला है। बस video को लास्ट तक जरूर सुनें। दोस्त, Onpassive हमें क्यों करना चाहिए? क्या हमें Onpassive की ज़रूरत है? क्या Onpassive के बिना हमारा लाइफ चेंज नहीं हो सकता? दोस्त, आज का video Founders के लिए ही नहीं, उन लोगों के लिए भी है जो Onpassive के कॉन्सेप्ट को जानने के बाद भी एक कदम आगे और एक कदम पीछे करते हुए निर्णय नहीं ले पा रहे हैं इसे ज्वाइन करने का। दोस्त, हम में से बहुत सारे लोग इंश्योरेंस कराते हैं और क्वार्टरली, हाफ ईयरली या फिर ईयरली छोटा या बड़ा अमाउंट पे करते हैं, जितने अवधि का वो प्लान होता है। अमूमन लॉन्ग टर्म का ही प्लान होते हैं इंश्योरेंस कंपनियों के पास। सबसे पहली बात कि हम इन्वेस्टमेंट के लिए इंश्योरेंस प्लान नहीं लेते हैं, बल्कि हम इंश्योरेंस प्लान इसलिए लेते हैं कि कल के डेट में कोई हादसा हो जाए, कोई घटना हो जाए, तो बीमित राशि फैमिली में जो नॉमिनी है, कागजी प्रक्रिया पूरे होने के बाद वो राशि उसे मिल जाएगा, लगभग एक मुश्त। जिसके नाम से बीमा था उसकी कमी उस फैमिली में कोई नहीं पूरा कर सकता दोस्त, बट पैसे का प्रॉब्लम कुछ हद तक जरूर कम होता हुआ नजर आएगा। और दोस्त, किसी के साथ कभी भी कुछ भी हो सकता है, घर से बाहर निकले शाम तक वापस आएंगे या नहीं, इसका कोई गारंटी दे सकता है क्या? हम अपने सोसाइटी में बहुत सा ऐसा फैमिली देखते हैं जो बहुत सुख समृद्धि और शांति के साथ जीवन जी रहा था। अनायास वही व्यक्ति उस परिवार से सदा के लिए दूर हो गया जिसके कंधों पर पूरे परिवार की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। सारे सुख समृद्धि क्षण भर में गायब। अगर ऐसा कुछ उसने करके गया जिससे उसके ना रहने के बाद भी उसकी तो हमेशा कमी महसूस होगी, लेकिन पैसों का प्रॉब्लम नहीं आएगा, तब तो ठीक है। और अगर ऐसा कुछ नहीं कर पाया है तब क्या होगा, हम महसूस कर सकते हैं। दोस्त, आज मैं आपको एक एक्सरसाइज एज एग्जाम्पल बता रहा हूं, करके देखिएगा। आधी रात को चुपके से उठिएगा बिस्तर से और उठकर ध्यान से देखिएगा अपने माँ बाप को, अपनी पत्नी को, अपने बच्चों को, अपने फैमिली को, अपने छोटे छोटे भाई बहन को, ये कितने इत्मीनान से सो रहे होते हैं। जरा भी चेहरे पर सिकन नहीं, बल्कि एक सुकून सा नजर आता है उनके चेहरे पर। हमारी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी जब इनके कंधों पर है तो चिंता किस बात की, यही सोचकर चैन की नींद सो रहे हैं। दोस्त, ये सोचने वाली बात है, ईश्वर ना करे किसी के साथ ऐसा कुछ हो, बट अगर हम ना रहें तो क्या फिर भी ये इतने सुकून से चैन से सो पाएंगे जैसे आज सोते हुए मैं देख रहा हूं? बिल्कुल नहीं दोस्त। अच्छा अच्छा फैमिली बिखर जाता है, टूट जाता है, आसमान से सीधा जमीन पर आ जाता है। दोस्त, ये करके देखना, रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अगर आपको लगता है मेरे फैमिली पर पैसों को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, आज वो जिस स्टैंडर्ड में जी रहे हैं, हम रहें या ना रहें, फिर भी वो वैसे ही और उसी स्टैंडर्ड से जीवन को जी पाएंगे, तो हो सकता है शायद आपको Onpassive ना भी करना पड़े, तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन आपका जवाब दोस्त अगर ना में है तो फिर आपको Onpassive की सख्त ज़रूरत है और फिर इसे ना कहने का आपका कोई हक नहीं बनता है, क्योंकि यहाँ पैसिव इनकम मिलेगा, नॉट एक्टिव इनकम, और वो भी बढ़ते हुए क्रम में अनलिमिटेड इनकम नेक्स्ट जनरेशन तक। फिर आपके फैमिली के फ्यूचर को लेकर सारी चिंताएं खत्म हो जाएगी दोस्त, क्योंकि हमने ऐसा कुछ कर दिया है कि किसी भी आपात स्थिति में फैमिली को पैसे की कभी प्रॉब्लम नहीं होगा। और दोस्त, इंश्योरेंस प्लान जैसा बार-बार प्रीमियम भी नहीं देने हैं आपको, और वहां आपकी फिक्स राशि मिलेगी और यहां अनलिमिटेड। फैसला आपका, मर्जी आपकी। दोस्त, सौभाग्य किसी का दरवाजा एक बार खटखटाता है, वो भी धीरे से, मगर दुर्भाग्य दरवाजा तब तक खटखटाता है जब तक दरवाजा खुल न जाए। दोस्त, ये ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसे कोई एक बार आपको शेयर कर सकता है, बट वो आपको इसे ज्वाइन करने के लिए प्रेस कभी नहीं कर सकता। आप अपने विवेक से सोचिए हमें क्या करना चाहिए, क्योंकि आप इसमें इन्वेस्ट नहीं कर रहे हो, आप फाउंडरशिप का पोजीशन बुक कर रहे हो जो जस्ट कुछ ही दिन बाद क्लोज होने जा रहा है। फिर आप करोड़ों रुपये देकर भी उस पोजीशन को नहीं ले सकते हैं। दोस्त, Onpassive दुनिया का सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन होने जा रहा है। यह दुनिया का एकमात्र कंपनी है जो बिना लॉन्चिंग हुए और बिना किसी को इनकम के रूप में एक पैसा दिए लगभग 1.2 मिलियन Founders बना लिए हैं। दोस्त, इसी से इसके पावर को समझा जा सकता है कि 200 से भी अधिक कंट्री में अपना विस्तार कर दिया है और लॉन्चिंग से पहले ही बहुत देशों में अपना ऑफिसेज ओपन भी कर दिया है, जिसमें हैदराबाद भी है, जहां एक लाख पच्चीस हजार स्क्वायर फीट के तीन मंजिला बिल्डिंग में लगभग 1000 software developer, software engineer employee के रूप में है। यह आईटी सेक्टर के अलावा artificial intelligence based crypto currency भी ला रहा है, फिजिकल प्रोडक्ट से लेकर एनर्जी सेक्टर में भी आ रहा है, फ्यूचर में अन्य सेक्टर में भी आने की पूर्ण संभावनाएं हैं। यानी एक ही प्लेटफॉर्म पे आपको पूरी दुनिया नजर आएगी। दोस्त, पूर्व कंपनियों के तरह Onpassive को भी समझने का भूल ना करें या पूर्व के खराब अनुभव के आधार पर Onpassive को आंकने का भी प्रयास ना करें।
क्यों? कि ऐसा कॉन्सेप्ट आज से पहले आपने ना कभी देखा होगा, ना कभी किया होगा और ना ही कभी सोचा होगा। दोस्त, ऐसा कॉन्सेप्ट जिसका रास्ता सीधे गरीबी से अमीरी की ओर जाता हो बिना किसी रुकावट के, ये गॉड के बिना संभव नहीं है दोस्त। गॉड किसी को डायरेक्टली हेल्प नहीं करते हैं, वो किसी के माध्यम से करते हैं। दोस्त, वही माध्यम है Onpassive. Best opportunity God ने दिया तो, बट उसे एक्सेप्ट करना या इग्नोर करना ये आपके हाथों में है दोस्त। चाहे तो इसे क्वालिफाई कर सकते हैं और अपने और अपने फैमिली एंड अपने चाहने वालों का भी जीवन बदल सकते हैं, सुख समृद्धियों और खुशियों से भी भर सकते हैं। और फाउंडर मित्रों से कहना चाहूँगा कि आप अभी से रोज ऊपर वाले का धन्यवाद करो कि मेरे जीवन में आपने दुनिया का सबसे बड़ा अवसर ला कर दे दिया। दोस्त, आज का वेबिनार बहुत बढ़िया रहा, बहुत सारे अपडेट्स मिले हैं। medical के क्षेत्र में Onpassive बहुत ही अजूबा काम करने जा रहा है। डॉक्टर्स जो भी medical इक्विपमेंट यूज करते हैं, वहां उनको नए नए टेक्नोलॉजी पर आधारित इक्विपमेंट की ज़रूरतें महसूस होती हैं। उस ज़रूरतों को पूरा करने जा रहा है Onpassive. आने वाले समय में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रोबोटिक माध्यम से medical के क्षेत्र में जटिल काम को बिल्कुल आसान बनाएगा Onpassive. सर्जरी कोई मानव डॉक्टर ना करके एआई रोबोट करे, ये संभव बनाएगा Onpassive. जैसे ड्राइवरलेस गाड़ियां, उसी प्रकार डॉक्टरलेस हॉस्पिटल हो सकता है। यानी हेल्थ एंड medical के क्षेत्र में एक नया इतिहास रचने जा रहा है Onpassive. दोस्त, विश्व स्तरीय डॉक्टरों की टीम भी इस पर काम कर रहा है। डॉक्टर बिल विलियम्स ने स्पष्ट रूप से कहा कि Onpassive आने वाले समय में बहुत सारे सेक्टर में आने वाला है। ऐसे ऐसे प्रोडक्ट्स आएंगे जिससे दुनिया के हर सेक्टर में काम बहुत आसान हो जाएगा। यानी सरल भाषा में कहें तो Onpassive वैसे प्रोडक्ट्स का निर्माण कर रहा है जिसके बिना पूरे वर्ल्ड के लोग अधूरापन महसूस कर रहे हैं और इंतजार कर रहे हैं काश कोई इस तरह का इक्विपमेंट तैयार करता। Onpassive बहुत बड़े लेवल पे काम कर रहा है दोस्त, जो रियल में हमारे समझ से बिल्कुल बाहर की चीज़ें हैं। एक संजोग है कि हमें Onpassive मिला या फिर गॉड की देन है, आप जो समझे दोस्त। दुनिया बहुत तेजी से बदल रहा है और खुशी है कि हम उस बदलते हुए दुनिया का हिस्सा हैं दोस्त। आप, आप कितना भी मेहनत कर लो, अगर उसमें सच्चाई, ईमानदारी और आपका दिल नहीं रहेगा, आप उसमें कभी सफल नहीं हो सकते, आप जीवन में बहुत आगे नहीं जा सकते दोस्त। इसलिए अगर Onpassive मिल गया है तो सच्चाई के साथ, ईमानदारी के साथ और दिल से इसके प्रति जो हमारे कर्तव्य बनते हैं उसे जरूर निभाने का प्रयास करें। और वैसे लोग जिनके जीवन में Onpassive की ज़रूरत है, इस कॉन्सेप्ट को शेयर जरूर करें। रियली रियली आपको बहुत सारे दिलों से दुआएं भी मिलेगी अनलिमिटेड इनकम के साथ साथ। और ये बहुत बड़ी बात है दोस्त। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर जरूर करें। आपकी मंगल कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।